एक क्वेश्चन था मेरे पास कि सर हमने बहुत बड़ी बड़ी बातें पढ़ ली इकोनॉमिक्स में, लेकिन बेसिकली तौर से लेकर चलें। तो बेसिकली तौर से अब मैं एक वीडियो बनाना मैंने शुरू की है और कोशिश करूँगा कि उसकी एक प्लेलिस्ट मेक करके आपके साथ शेयर करूँ। आपको इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन नज़र आ रही है। What is economics? Economics is a social science which studies human behaviour on the basis of limited resources and unlimited wants. कि कैसी सोशल साइंस होती है, याद रखिएगा सोशल साइंस में क्या होता है, जब आप लोगों से इंटरेक्ट कर रहे होते हैं उनकी स्टडी करना, जो ह्यूमन बिहेवियर की स्टडीज़ कर रहे होते हैं, जैसे साइकोलॉजी होती है, उसकी study on the basis of limited resources, कि हमारे पास रिसोर्सेज कितने लिमिटेड हैं और हमारी वांट्स कितनी अनलिमिटेड है। मिसाल के तौर पे मैं जब भी आपके सामने दो चीज़ों में मवाजना करना लिखूँ या कुछ भी लिखूँ कि आपको ये दो चीज़ों में से डिसीजन लेना है, मिसाल के तौर पे मैं एक छोटे से बच्चे को भी ऑफ़र कर दूँ कि जो है आपको जिंगर खाना है या नॉर्मली दाल चावल खाना है, तो उसका फ़ैसला क्या होगा? जिंगर। एक टाइम पे वो अपने रिसोर्सेज़ को भूल गया कि उसके पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं, लेकिन वांट्स हर की अच्छी होती हैं, हर कोई अच्छा सोच रहा होता है, तो उस चीज़ की स्टडी को हम क्या कहते हैं? इकोनॉमिक्स कहते हैं। देखिए इकोनॉमिक्स में हमारे पास दो चीज़ होती हैं, Micro Economics और मैक्रो इकोनॉमिक्स। माइक्रो, माइक्रो आपको पता ही है, टेन की पावर माइनस सिक्स, मतलब इतना छोटा कर देना, इसे मिलियन ऑफ the part, ten की पावर माइनस सिक्स, टेन लैक्स रख लें। मिलियन का एक पार्ट जो होता है ना, वन मिलियन का वन डिवाइड बाई टेन लैक्स जो कह रहे हैं हम, वो होता है, मतलब कितना छोटा पार्ट होगा। अब यहाँ पे मैंने क्या लिखा, it deals with micro level, बहुत छोटे लेवल पे एक पर्सन से डिस्कस कर रहे हैं, किसी एक फैमिली से डिस्कस कर रहे हैं, किसी एक सोसाइटी से, पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड नहीं कर रहे हैं। Micro economics it deals with the aggregate level, पूरे पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, कितनी आवाम है पाकिस्तान की, अठारह करोड़ कहते हैं या बाईस करोड़ कहते हैं, जितनी भी आवाम है उनके बारे में डिस्कस करना मैक्रो इकोनॉमिक्स। कुछ बेसिक बेसिक क्वेश्चंस जो हैं हमारे पास आते हैं और हमेशा हमें उनको फेस करना पड़ता है, उनका आंसर करना पड़ता है। व्हाट इज़ प्रोड्यूस, क्या प्रोड्यूस करना है, हाउ टू प्रोड्यूस, कैसे प्रोड्यूस करना है, फ्रॉम वेयर टू प्रोड्यूस। तो इन आंसर्स का, इनका आंसर्स हम उसी वक्त दे सकते हैं जब हम और मोर डेफिनेशन डिस्कस करेंगे, डिसाइड करें, डिसाइड नहीं डिस्कस करेंगे, और फिर उस पर अपना पर्सपेक्टिव शो करेंगे कि हम उसको किस तरीके से उस अपने उस ऑब्जेक्टिव को एमफुल बना सकते हैं, उसको एज अ गोल वर्क कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि प्रोड्यूसर क्या होता है, प्रोड्यूसर कौन होता है। Producer, the person who use goods and services for further production is known as producer, जो कि चीज़ों को यूज़ करता है फर्दर चीज़ों के लिए, फर्दर प्रोडक्शन के लिए। मिसाल के तौर पे आप अपने घर पे फ्लोर लाते हैं, आटा लाते हैं, आपने रोटी बनाई, खा ली, दैट्स इट. लेकिन प्रोड्यूसर का क्या काम होता है, मिसाल के तौर पे आप अपने घर पर लाएँ, आटे को नीट किया, डो बनाया, पिज़्ज़ा बनाया, कुछ भी बनाया, उसको बेचा, तो क्या आप जितने का फ्लोर लाए हैं उतने में तो नहीं बेचेंगे, कुछ प्रॉफिट रख के, अपनी मेहनत रख के, अपनी चीज़ें रख के आप बेच रहे हो, तो आप प्रोड्यूसर है। कंज्यूमर क्या होता है? The person who use goods and source for final consumption is known as consumer. आप बिस्किट लाएँ, कुछ भी एक पैकेट, एक डब्बा अपने घर की यूज़ के लिए खा रहे हैं, डेट्स इट, कोई प्रॉफिट नहीं हुआ उस डब्बे पे आपको, आप क्या कहलाएंगे? कंज्यूमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the aim of producer. ये बात सबको पता है, बहुत बेसिक क्वेश्चन हैं। What is the aim of producer? The aim of producer is to increase profit. वो हमेशा चाहता है कि वो अपने प्रॉफिट को जितने जितना इंक्रीज़ कर सकता है वो ज़रूर करे और उसके लिए वो कोशिश करता है। How to solve basic problems, कि जो हमारे पास जो बेसिक क्वेश्चंस हैं कि क्या प्रोड्यूस करना है, कैसे प्रोड्यूस करना है और कहाँ प्रोड्यूस करना है। सर्कुलर फ्लो डायग्राम पे प्रोड्यूस, सर्कुलर फ्लो डायग्राम की मदद से करते हैं हम और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पे करते हैं, इनको हम आगे डिस्कस करेंगे। In economics there are two agents. Economics में आपके पास दो एजेंट्स होते हैं, हाउस होल्ड जो कि कंज्यूमर और बिजनेस जो कि प्रोड्यूसर। देखिए कुछ चीज़ें हमेशा प्रोड्यूस हो रही हैं और कंज्यूमर हमेशा उसे ख़रीद रहे हैं, चाहे वो जितनी महंगी भी हो, जो भी हो। तो ये दो एजेंट्स होते हैं आपके पास। Market is a place where any purchasing and selling exist. Market एक ऐसी प्लेस होती है जहाँ पे कोई चीज़ ख़रीदते भी हैं हम और बेचते भी हैं। मार्केट्स क्या क्या होती हैं? गुड मार्केट्स भी होती हैं और फैक्टर मार्केट्स भी होती हैं, इनको भी हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्ट। एक प्रोडक्ट के कौन कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है लैंड, ऑल नेचुरल रिसोर्सेज जो कि अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई है लैंड। अभी इसमें क्या क्या है? सरफेस है, माउंटेन है, फाउंटेन है। देखिए बेटा, आप कहीं पढ़ रहे हैं, कहीं पढ़ा रहे हैं, तो सबसे असल चीज़ होती है लैंड, कि घर क्या है उनका, कहाँ पे आपको पढ़ाना है, क्या चीज़ आपको करनी है। उसके बाद फीस डिसाइड, उसके बाद आपकी एजुकेशन पे बात आती है, हर कुछ उसके बाद आती है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है आपके लिए भी और उनके लिए भी कि क्या चीज़ है। मिसाल के तौर पर कि आप उनसे क्या चार्ज करेंगे, ये सब इम्पॉर्टेंट अभी नहीं हुआ है, ठीक है। लैंड में कि लैंड क्या है, आप अपनी जो काम करेंगे आगे का वो कहाँ पर करेंगे। नेक्स्ट है लेबर। लेबर क्या होता है? The person who works voluntary reward. एक ऐसा बंदा जो कि वॉलेंट्री तौर पे, जो इनवॉलेंट्री नहीं करता, वॉलेंट्री तौर पे वर्क करता है, मतलब इससे उसे अमाउंट जनरेट करनी है, पैसों के लिए वर्क करता है। मैं टीचर हूँ, मैं भी एक तरीके का लेबर हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या करें, if we hire a labour considering three things. ये चीज़ हमारे सर ने बहुत अच्छी हमें बताई थी, अल्लाह पाक उन्हें इसी तरीके से मतलब लोगों की हेल्प हमेशा वो करते रहते हैं और इसी तरीके से करते रहेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद मैंने देखा है कि एम बी ए वालों को भी I think शायद ना पता हो, या वो पता हो तो वो अपने पर्सपेक्टिव से पता हो, इतना वो अच्छे से हमें सेटिस्फाई नहीं कर पाते। If we hire our labour considering three things, considering करनी होती है हमें थ्री थिंग्स, ठीक है। नेचर ऑफ जॉब, आपको पता हो काम की नौइयत क्या है, ठीक है। आप as a physics teacher work कर रहे हो, as a chemistry teacher work कर रहे हो, आपको सिर्फ और सिर्फ झाड़ू लगाने के लिए रखा गया है, पोछा भी लगाना है, ये सारी चीज़ पहले डिस्कस होगी। Then होगी टाइमिंग डिस्कस। पहले टाइमिंग किस तरीके से डिस्कस होती थी, छः से आठ, लेकिन अब ख़त्म हो गया ये सब। आप कितनी देर में यहाँ पहुँचे हैं, कितनी देर में यहाँ आ रहे हैं, that's not.
प्रोड्यूसर कंसर्न, ठीक है, प्रोड्यूसर का इससे कोई कंसर्न नहीं होता। उसे आप एक टाइमिंग बता दें कि एक घंटा आप काम करेंगे, दो घंटा काम करेंगे, फिर वो अपनी फिजिबिलिटी बताते हुए तीन से सात का टाइम दे दिया, किसमें किसी भी टाइम आए और एक घंटे में अपना काम करके चले जाएं। पेमेंट डिसाइड होती है, पेमेंट इतनी होगी आपकी। There are two types of labour. Labour भी दो तरह के होते हैं, इंटेलेक्चुअल लेबर जिसको हम वाइट कॉलर लेबर कहते हैं, और मैनुअल और फिजिकल लेबर जिसको हम ब्लैक कॉलर लेबर कहते हैं। इसका भी डिफ्रेंशिएट जो होगा वो डिस्कस करेंगे। लेबर क्या होता है ऊपर हमने डिस्कस कर लिया है, यहाँ पे भी जो डेफिनेशन है वो थोड़ी इम्प्रोवाइज्ड है, वो भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट, कैपिटल क्या होता है? Capital is anything which provides the return in future days is known as capital. Capital हमेशा वो चीज़ होती है जो कि फ्यूचर डेज़ में आपको चीज़ें प्रोवाइड कर रही हों। मिसाल के तौर पे हम सोचते हैं और हर की ख्वाहिश भी एक तरीके से होती है कि वो आज कोई प्लॉट ले रहा है, कोई फ्लैट ले रहा है, तो आगे जाके वो उससे अमाउंट जनरेट करे और वो ज़्यादा पैसों में जाए, चाहे थोड़े ही ज़्यादा पैसों में जाए, तो वो चीज़ कैपिटल होती है। और क्या करें, कैपिटल में आपको हमेशा ये बात रखनी है, दो चीज़ें कभी अप्लाई नहीं होती, डेप्रिसिएशन और टेक्नोलॉजी। देखें, डेप्रिसिएशन और टेक्नोलॉजी में बताता हूँ, डेप्रिसिएशन की डेफिनेशन गिवन है, टेक्नोलॉजी नहीं है। टेक्नोलॉजी क्या है, मिसाल के तौर पे तीस साल पहले किसी ने सोचा कि मैं फ्रिज ले, सॉरी टीवी लेके रख लेता हूँ, आगे जाके जब मेरी बेटी की शादी होगी तो उसके जहेज़ में हम ये चीज़ देंगे। लेकिन देखें अब टीवी का अगर वो तीस साल पहले तो बहुत अहम, अहमियत की हामिल होती थी टीवी, लेकिन अभी क्या है एलईडी आ गई है, तो टीवी की कोई वैल्यू बाकी नहीं रही है, क्योंकि टीवी में हम जस्ट डीवीडी प्ले करते हैं, एलईडी में हम यूएसबी लगा देते हैं, नेट उसमें यूज़ कर सकते हैं, और टीवी जो है और एलईडी जो है वो बहुत डिपेंडेंट चीज़ें हो गई हैं। पहले लाइट होती थी, अब यूपीएस आ गया, तो टेक्नोलॉजी जो है कैपिटल में कभी अप्लाई नहीं होनी चाहिए, घर जैसा भी हो, फ्यूचर डेज़ में आपको पैसे दे के जा रहा है। और ना ही डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन क्या है? The thing which useless according to time, एक ऐसी चीज़ जो कि यूजलेस हो जाए, टाइम टू टाइम यूजलेस हो गई ना, टीवियाँ यूजलेस है, जनरेटर की इतनी कोई वैल्यू नहीं है, अब बहुत कम लोग ले रहे हैं यूपीएस, तो क्या हो गया, डेप्रिशिएट कर जा रहा है। Types of capital, there are two types of capital, एक होता है लिक्विड कैपिटल और एक होता है मैन मेड कैपिटल। टाइप्स दो होती हैं कैपिटल की। लिक्विड कैपिटल क्या है, जो बहुत आसानी से सेल हो जाए, आपको पता है यार ये सेल होना ही होना है, जैसे गोल्ड ईजिली सोल्ड हो जाता है ना, जितने भी जिस तरह का भी हो, कम पैसे मिले जो भी मिले, सोल्ड होना असल है और अच्छी तरीके से ही होता है सोल्ड। नेक्स्ट है मैन मेड कैपिटल, आप समझ ही गए होंगे मैन मेड कैपिटल में हम क्या पढ़ेंगे। It is required time for sale, ये बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, थोड़ा टाइम लेता है सेल के लिए। लाइक मशीन्स, मशीन्स की एफिशिएंसी चेक करते हैं तो पेमेंट इशू आता है, डिफरेंट टू डिफरेंट इश्यूज आते हैं। लास्ट है organisation. What is organisation? The person who organised land, लेबर एंड कैपिटल वो सारी चीज़ें करता है। मिसाल के तौर पे आपने, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आपने देखा कि यार हमारा किराए का घर है, कभी हम यहाँ शिफ्ट हो रहे हैं वहाँ शिफ्ट हो रहे हैं। आपके बाबा ने कहा कि भाई ये मेरे दोस्त का घर है, यहाँ पे मेरे बच्चे ट्यूशन पढ़ेंगे, लैंड का मसला हल हो गया। लेबर मतलब टीचर कौन होगा, टीचर को बता दिया आपके घर से भी करीब है, तो हमने लेबर की भी कंसिडरेशन कर दी, टाइमिंग भी बता दी उनको, उनकी पेमेंट भी बता दी, उनको बता दिया कि आपको कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाने हैं। अब बात है कैपिटल की। देखिए कैपिटल में कभी भी डेप्रिशिएट वो नहीं करेगा, ठीक है, और वो फ़ायदा किस तरीके से देगा, बच्चों को फ़ायदा देगा, फ़ायदा दोनों का हो रहा है। अगले साल उनकी फ़ीस बढ़ेगी, यहाँ से ये फ़ीस बढ़ाएंगे, बच्चों को अच्छे से अच्छा पढ़ाएगा, टेक्नोलॉजी का फ़र्क नहीं आएगा, ठीक है, और ना ही कभी कोई चीज़ डेप्रिशिएट कर जाएगी। तो इस तरीके से मैंने एक बच्चे की एग्जाम्पल दे दी। इकोनॉमिक्स में हम बड़ी सी बड़ी एग्जाम्पल भी ले सकते हैं कि कहाँ पे हम अपनी जो है गारमेंट्स की फैक्ट्री है इसकी प्रोडक्शन करेंगे, लैंड मिल गया, लेबर हम अपने रखेंगे, तमाम तीनों चीज़ें बताएंगे, कैपिटल हमारा होगा, कैपिटल क्योंकि जितना हम अमाउंट लगाएंगे उससे ज़्यादा जो है हमें कमाना होता है, क्योंकि यही प्रोड्यूसर का एक एम होता है। Thank you so much for watching.